नमस्कार सातिय। 2022 न हो चुकी है आपको सब को पता है कुरोना खुद भी नहीं रुकना चाहता है। कुरोना खत्म हो जाए। जी हाँ। कम्पनिया कौन सी है जो कम्पनिया वेक्षिन बनाती हैं। उनसे related हम बात करेंगे कुरोना की स्थिति आपको सबको पता है साथ यो खराब है अगर इंडिया की बात करें तो आज से अगर तस दिन पहले देखा जाए तो साथ हजार के करीब केस आ रहे थे अगर 31 दिसंबर की बात करें तो 14 हजार केस आ हैं यानि जस डबल हो गए आप सबको पता होगा ओमिकरोन के मामले बढ़ रहे हैं लंडन में यूके में आपको पता है परडे केस दो लाग के करीब आ रहे हैं फरांस में परडे केस दो लाग के करीब अभी आ रहे हैं अमेरिका में अगर बात करें 30 दिसंबर की 5-5.5 लाग केसा है निदरलेंड जर्मनी में देख लिए जी जी क्या इस्तिती है करोना की यानि कुल मिलाके बैंकर रूप लेता जा रहा है दुबारा तरीके दूसरे तरीके से करोना जी हाँ लेकिन क्या आप ये सोच सकते हैं कि कमपनियां भी नहीं चाहते कि करोना खतम हो जाए इसका जबाब हम वीडियो में देंगे बैंकर कमाई है इन कमपनियों की लेकिन गरीब लोग आज गरीब देश है ना वो आज भी तरस रहे हैं कि उनको कोई एक वेक्सिन दे दे तो हम एक बंदे को लगा दें ये स्थिति है गरीब देशों की ये कमपनियां एक डोज में कितना पैसा कमाती है जी हाँ और ये अब तक कितना पैसा कमा चुकी इससे रेलेटेड हम बात करेंगे एक सर्वे आया था देनिक बासकर का आप भी देखना पढ़ना तक ये कमपनियों के किकत आपको सामने आए क्या कोई भी सरकार ये देस भारत ने एक प्लान बनाया था सो देसों के साथ में लेके लेकिन अमेरिका की जो कमपनिय है न भई उसने जोन एट जॉनसन के साथ नमें कूंपनी ऑ रहा उन्होंने मिलके इन हजार क्रोड रुपे घर्च करके भारत की ब्लान को फैल कर दिया वैक सिसर मुनाफा कैसे है और क्यूं है इस से रिलेटेट भी हम बात करेंगे वीडियो पूरा देखिएगा अच्छा लगे तो भाई लाइक शेयर करिएगा चैनल जुरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन ओन कर लीजिए फेस्बुक पेच वाले पेच को फोलो करके रखें ताकि हर रोज आपको विदेश से रिलेटेड नहीं नहीं अपडेट मिलती रहे तो चलिए चुरूरात कर लेते हैं स्क्रीन पर आप भी देखते रही हैं आप देखिए साती हो यहां से कंपनियों की सुरूरात हो जाती है 75 रुपे में एक वेक्सिन तयार होती है 30 गुना तक मुना नहीं चल रही है बाकाइदा यह देखिए वेक्सिन करोन वेक्सिन आने के बाद फार्मा कंपनियों का मुनाफ़ा देख लो बैई 2020 में अगर फाइजर की बात करें ना ओनली फाइजर आपको पता है साई यूके की कंपनी है 2020 में 62,000 क्रोड रुपे कमाए और 2021 में एक करोड रुपे 2021 में मर्डना ने कमाए जोंसन और जोंसन ने देख लो 97,000 क्रोड रुपे 2020 में कमाए एक सो दो लाख करोड रुपे 2021 में कमाए बायो एंटेक यह देख लो भाई 300 क्रोड रुपे 2020 में कमाए 61,000 क्रोड रुपे 2021 में कमाए नोट यह आंकडे 2020 और 2021 के आंकडे जनवरी से सितंबर के बीच में है अब देख लो जी अमीर देशों से करार गरीब देशों को इनकार ये इस्तिती है इनकी कंपनियों की अब बात कर लेते हैं एक सो लोगों पे वेक्षिन की कितनी डोज लगी है हाई इंकम वाले देश जो देश भाई पैसे वाले हैं वो सो मिडल इंकम वाले देश में 82 डोज यानि सो लोगों पे 82 डोज उनको मिली हैं और कम इंकम वाले देश में मातर 11 डोज हैं सो लोगों पे 11 वेक्षिन मिली हैं सिर्फ इनको ये इस्तिती है भारत की देखिए भारत का परस्ताव पास नहुजए इसलिए नेताओं की WTO के पास में लेकिन कमपनियां बता दूं मैं ये जो फार्मा कमपनी है ना इनों ने मैज कुछ दिनों में 50 मिलियन डॉलर यानि 3700 क्रोड़ सो रुपे से अधिक नेताओं परो लोबिंग में खर्च कर दिये यही नहीं दवा कमपनियों की मजबूत लोबिंग की वज़े से भारत का ये परस्ताओ पास नहीं हो पाया देखिए वेक्षिन की लागत से 300 गुना ज्यादा वसोलती है रोकने वाला कोई नहीं है ये इस्तिती है बाई बिर्टिस का अगबार है देगार जिन की हालिया रिपोर्ट के मताविक फाइजर को वेक्षिन का एक डोज तैयर कर करने में एक डोलर यानि 55 रुपे खरचाता है इसे कंपनी 30 डोलर में बेचती है यानि यूके में यूके जैसे देश में 30 गुना ज्यादा किमत लोग देखकर फाइजर की वेक्षिन करोना वेक्षिन को बुस्ट देने में आगे जर अमेरिका में बुस्ट डोज लगे हैं 6.5 करोड यूके में 3.2 करोड जर्मनी में 3 करोड ब्राजिल में 5 करोड रूस में 66 लाग जी हां बुस्ट डोज लग चुके हैं अंदा दूंद कमाई गरीब देशों को वेक्षिन देने पर कंपनियों के जवाब किया है वई फाइजर के अलबर्ट बोलना कहना है कि ये हम तैयार हैं हाई कीमत इनको दी जाएगी वगएर वगएर जो भी इनके बाने बना रखे हैं जोन्सन एंड जोन्सन का दावा है कि उसने 100 करोड डोज गरीब देशों के लिए रखा है फाइजर का कहना है कि वो 41 पर 36 डोज मद्दे मौन निम्न आए वाले देशों को देगा आलांकि गरीब और मद्दे आए वाले वरक के वाले देशों को वेक्षिन मिलने में देरी क्यों हो रही इसका कोई ठीक जवाब नहीं है यह बात समझे आप यह सचाई है इन वेक्षिन कमपनियों की यह इतना हरामी पन पे उतर रही हैं इनको कोई मतलब नहीं है वो पैसा मिल जाए जी हाँ गरीब देशों को उन्होंने एक भी दोज अभी तक इनोंने नहीं दिये यह सचा ही है इंडियन सरकार या इंडिया ने फिर भी गरीब देशों के लिए करोड़ों डोज विजवाई हैं अपने खर्चे पे आप सब को पता होगा लेकिन इन कमपनियों न एक भी रहम दिल नहीं दिखाया कि सो करोड़ पचास करोड़ दस बीस पचास लाग डोज उन गरीब देशों को दे दे एक भी नहीं बांटी है हाँ पैसा दे के कोई भी खरीद लो यूके यूस से जो बड़े देश है इंडिया आपको पता इंडियन सरकार भी एड़वा बना दी अब कमपनी तो यह चाहेगी कि इसको क्यों खरीदें लोग क्यों ना खरीदें वो तो यह चाहेगी कि यह बिकती रहे यह बिकती रहे सेम कंडिशन यह है फाइजर बगर यह नों ने डोज बना दी अब यह चाहते हैं कि करोना लाइफ में रुके नी लाइफ में ह पचे तरजार टू पचे तरजार ऐसे रुपे छापने बता हुए और गरीब देश बिचारे बैठे हैं पसी अपडेट आप लोगों साथ सेयर करना था साथ यू वीडियो चाल लगे तो लाइक सेयर करिए मिलते नेक्स वीडियो मसी जानकर के साथ जेहिंच